कि कि आज हम जो स्टार्ट करने वाले आज हम सब स्टार्ट करेंगे क्या आज हम सब स्टार्ट करेंगे क्लॉक यानि की घड़ी तोंच पांजली जी मेरा कल वाला रोगया वहुंद अज बस्तार्ट में स्टाइड करेंगे घड़ी कि क confession होती है टुक में हमारे पास तीन एंट ई Gregory वाला जो होता है हमारे पास में क्या होता है यह वाला हमारा है आरेंड इस वनीज अब मिन गें कि हमारा में देंड यह क्या हमारा आप सभी का आपका है और रेंकिंग डिलेशन इसके बाद में आप सभी का है क्या बोलते हैं यह बहुत चोटा सा हमारा जो है इसलेबस है टेंशन नहीं करनी है उसके लिए देखिए अब अगर क्लोग की बात करेंगे अब अगर क्लोग की बात करेंगे क्लोग में मेंली हम दो सुई यहां लेते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे आरेंड की कि अपसे पहले बात करेंगे इसके बाद हम बात करेंगे किसकी मिनटेंड की एक तो बात कर रहे हैं किसकी घंटे वाली दूसरी बार आप कर रहे हैं किसकी मिनटेंड वाली सुईंगे जी जाके देखिए बब अच्छे से एक सलेबस विजिट कीजिए लेबस में बड़ड लेशन है आर एंड अब नॉर्मल सी चीज बताईएगा यहां पर सभी घड़ी की जो घंटे वाली सुई होती है घड़ी की जो घंटे वाली सुई होती है इस नॉर्मल मेरा क्लोक है देखिएगा एक बार समझ येगा पीछे चलते हैं किसे समझाने के लिए आपको कि यहां पर जो घंटे वाली जो यह लाइन से मतलब जो प्लोक के और एंड को रिप्रेजेंट कर रही हैं कितनी है कि घंटे में पूरा घड़ी का एक जो पूरा साइकल हो कितने घंटे का होता है कितने घंटे का हमारा बारा घंटे का वेल्फ थ्री सिक्स नाइन जो साइकल एक साइकल आपका कितने का घंटे का और एक दिन में कितने साइकल होते हैं दो साइकल तो पूरा दिन गंटे का बनता है 24 आर्स का अब देखेगा समझेगा कि सबसे पहले बात कर रहे हैं किसकी आरेंड की कि अकि जो साइकल बारा घंटे का ऐलवार बन रहा कितना बन रहा है श्रीक्सेटिग्री अब 330 डिगरी अब 360 डिगरी अब उसके बाद आगे देखिए एक घंटे में कितना एंगल बनेगा वन आर में कितना बनेगा में क्या करतें Similarly है जो मिनट होते हैं चितना होते हैं हमारे पास में मिन एगा 30 upon 60 is half degree that is half degree तानी कि घड़ी की जो घंटे वाली सुई है कि स्पीड कितनी निकल के आ जाएगी आफ डिग्री कि मिनट कि घड़ी की जो घंटे वाली सुई है एक घंटे में कितना रन कर रही है घंटे में आदा डिग्री एक मिनट आफ डिग्री फ़र मिनट कि घड़ी की जो घंटे वाली सुई है जो 60 में एक मिनट में कितना रडिघर जोस्के ही का यहजी डेखिए सब्सक्रम करेगा अधा डिग्री कि उससे तो बारा घंटे का time होता है and 12 गंटे के बाद क्या होते हैं कि 12 गंटे के बाद अगर 160켜ों ऑगर थिसकिल आदerson चाहिक कि आंगों कमा Sir कि यह समझेएगा सि यह हमारी कलोक के अरह हैं है त धेख की चंद बनेगा 406 सब्सक्तुप मेंने ट्सक्राइगiform मैं 362 तो एक घंटे में कितना वानेगा तेन सुषाट बठा बारा घंटे का मतलब क्या होता है साठ मिनटे एक मतलब होता है साठ मिनट में इंगल कितना भी यहां जब tis डिगरी था तो यहां अभी 30 डिग्री आएगा मैंने एक मिनट का निकाल लिया जब मैं एक मिनट का निकालूंगा तो क्या करूंगा 30 बटा में 60 कर दूँगा 30 कर दिया इसे कम 30 30 दुनी 60 आदा डिग्री अब देखिए स्पीड कैसे निकल के आया घड़ी की जो घंटे वाली सुई है घड़ी की आ की ओजिए से करेंगे किसकी हम सब मिनट करते हैं यह तो हमने बात कि किसकी अर और और किस्व कि कि बात करते हैं सभी मिनटेंड की कि मिनटेंड देखिए एक घंटा फूरा जो एक साइकल होता है गंटे की अब भी तक मैंने बात करी कि कि 12 गंटे की अब मैं बात कर रहा हूं एक घंटे की एक घंटा वनार इस इक सब्सक्राइब कर दो कि दोनों भूम के आएं गी तभी तो एक घंटा होगा हमारे पास में एक घंटे कितना बन जाएगा एक मिनट पर एंगल बनेगा जैसे 360 को अगर मैं 60 से भाग दूँगा तो 6 डिगरी तो आएगा यहां पर मेरे पास speed निकल के आगई क्या speed निकल के आगई minute end की speed निकल के आगई क्या minute वाली जो सुई है एक घंटे में कितना shift होती है minute वाली जो सुई है वह एक मिनट में कितना shift होती है 6 डिगरी पर दिखिए अगर second में हाला कि वैसे second पूछा नहीं जाता लेकिन अगर इसको second में भी break करना है तो देखिए एक मिनट में कितने second होते है 60 कि इंगल कितना यह बटा बनेगा साल यानि की इक बटा यह वाला पॉर्शन लेकिन पूछा नी जाता है एक यह पूछा जाता है पूछा जाता है और इस पूछा जाता है मिनुकर चीज अब कि था प्सक्ति अमिडिशे को को मिला के शीज निकाला जाता है जिसको क्या बूला जाता है टॉनों को मिला की चीज निकालते जिसको क्या बोलेंगे रिलेरिटीव स्पीड इस प्रड़िव स्पीड क्या होता है रिलेटिव स्पीड यानि कि दोनों को जो घड़ी के घंटे वाली सुयां है दूनों सूईया मिलकर एक घंटे में कितना चलेंगी देखिए क्या करेंगे बड़ा वाले में से चोटे वाले को भाने कर देखरी से मैंनस क्या करेंगे हाफ डिगरी यह कितना हो जाएगा देखिए यह दुनी 12 माइनस 1 11 बटा 2 12 बटा 2 आपकर relative speed क्या निकलके आता है 11 बाइ 2 relative speed क्या निकलके आता है 11 बाइ 2 12 बटा 2 relative speed जो है काफी important है सी से ही सारे questions होंगे हमारे इसको 4 mark कर लीजिएगा relative speed 11 बटा 2 12 बटा 2 से ही सारे question होंगे और घड़ी की दोनों सुईयां कितना angle बनाती है साड़े 5 डिगरी घड़ी की दोनों सुईयां एक घंटे में कई बार ये question पूछ लिया जाता है कि घड़ी की दोनों सुईयां गंटे के दौरान कितने डिगरी का एंगल बनाती है तो कितना इंगल बनाती है पांच पॉइंट पांच डिगरी तो कि मैं ग्यारा में दो का भाग दूँगा तो क्या आएगा 5.5 यहाएगा हमारे पास में कि चलते हैं सभी को क्लियर आपसे क्या पूछेगा अब आपसे निकल वाएगा आपको टाइम दिया जाएगा वह क्या होगा दिया जाएगा इंगल आपसे पूछेगा इंगल निकालने का एक फॉर्मूला होता है हमारे पास में एक फॉर्मूला होता है क्या आर इंटू 30 माइनस मिनट इंटू 11 बाइटू इंगल निकालने का फॉर्मूला होता है आर इंटू 30 माइनस मिनट इंटू 11 बाइटू इंटू 30 माइनस मिनट इंटू 11 बाइटू एक फॉर्मूला यह हो गया इस फॉर्मूला को अगर मैं इस तरह से लिख दूँ आर इंटू 60 माइनस मिनट इंटू 11 क्राइम थोड़ी करूंगा बात तो एक ही है न मैंने कोई क्राइम थोड़ी किया अभी भी बात तो एक ही है मतलब तो एक ही है दो चीजे सेम ही है चाहे तो यह वाला फॉर्मूला यूज कर लीजिए चाहे यह वाला फॉर्मूला यूज कर लीजिए बात एक ही है ठीक है एंगल का जो कुश्चन है वो किस तरह से पूछा जाएगा आप लोगों से एंगल खे लग मैं पीटाइएगा पूरे क्लोग के अंदर गंटे वाली सुई को किससे मल्टिप्लाई करना है 30 से इसे क्लोड स्केल कुख। क्लोग के दौधारन कि दौरब हें वाली सुई को कि इस से मुट्यप्लाई करना है चीज को दिमाग में बिठा लीजिएगा रटना नहीं है सिर्फ राद रखना है पूरे क्लोक के दोरान जो आर एंड उसको किससे मल्टिप्लाई करेंगे हम 30 से ठीक है अधिकी कुश्चन कैसे पूछा जाएगा आपसे कुश्चन कैसे पूछा जाएगा नॉर्मल सा कुश्चन पूछेगा साथ बज़कर बारा मिनट तर घड़ी की दोनों सुईया इतने डिगरी का कौन बनाएंगी जल्दी से बताइए साथ बज़कर बारा मिनट पर साथ बज़के बारा मिनट पर घड़ी की दोनों सुईया कितने डिगरी का कौन बना रही है चली आंसर आने लगे मेरे पास में 44 शिक गुपता स्क्रीन ब्लैक मैंने किया हुआ है मेरे यां लाइट नहीं है तो मैंने कैम जैसे लाइट आएगा मैं कैमरा ओन कर दूंगा फोड़ा सा आज मैने कर लीजी आज पहली बार ऐसा हुआ है क्लास में लाइट नहीं आ रहे है मेरे पास आंसर आया 144 डेग्री पढ़ने के लिए तो हम इतना मैने करी सकते हैं जब मैं इतनी मैनत कर रहा हूं गर्मी में बैठके तो आप लोग तो राम से पंखे इसी कुलर में बैठें फोड़ा था मैने इस कर लीजी आज आज की दिखत है कि इस इंपल फॉर्मूला में रखना है साथ बज़ के बारा मिनट के आद बज़ के बारा मिनट जब देखे साथ क्या हुआ घंटा इंटू 30 माइनस मिनट कितना है हमारे पास में बारा इंटू 11 बाइट रू इतना हुआ शिक्स इंग्ल कितना निकल के आया आपका 144 डिग्री करें सबी को सबी ने एकदम करेक्ट आंसर किया है एक इसकी शॉट ट्री को और है जैसे कि आपको बुला गया पांच बज़कर 30 मिनट पर घडी की दोनों सुईयां कितने डिग्रे का इंग्ल बनाएंगी पांच बज़ कर 30 मिनट पर रिखी दोनों सुई हैं कितने डिगरी का एंगल बनाएंगी समझ येगा एक बर जस्ट मैं समझा रहा हूं आंसर आप लोग कर दीजिए फॉर्मूला में रखे इसका शॉर्ट ट्रिक समझ ये पर देखिए शॉर्ट ट्रिक क्या है शॉर्ट ट्रिक आपको देखने में लगेगा थोड़ा लेंग्टी है लेकिन लंबा नहीं है 1 step 1 कि है आर एंट को मल्टिपलाई करना है 20 से 98 thousand step 2 क्या है हमारा our end को 30 multiply करना है और minute का half कर देना है minute का क्या कर देना है आदा और इन दोनों को जोड देना है step 1 और step 2 को add कर देना है minute का half किया देखिए घंटे वाली सुई को multiply किया 30 से minute का आदा कर दिया फिर उसके बाद में देखिए step 3 कि 1 minute में हमारा कितने degree का angle बनता है एक minute में चे डिगरी का अभी बढ़ा था हमने थोड़ी देर फ़य कितने degree का angle बनता है अप देखिए यहां पे जो भी minute आएंगी minute into 6 उसको 6 से multiply कर देना है तोटल में से minus करना है उसको total में से क्या करना है माइनस करना है यहाँ पर आपका एंगल निकल के आ जाएगा देखने में काफी बड़ा लग रहा है ना भी देखो अब इसको सॉल्ब करते हैं अच बज़के 30 मिनट अच बज़के 30 मिनट का आदा कितना होगा पंद्रा उनों को एड किया कितना आ गया 165 अब देखिए मिनट यह फेटिव रहता है अभी भी अगेटिव नहीं होता है तो स्लास एस्चू होगा कर देखिए चलते कोश्चन करते हैं तीन से चार कोश्चन करते हैं जिससे आपको आइडिया क्लियर हो जाएगा जाएगा चली आंसर कीजिए साड़े साथ बजे फाइंड दा एंगल बिट्विन बोथ दा हैंड्स ऑफ दा क्लोक एट सेवन थर्टी साड़े साथ बजे घड़ी की दोनों सुईयां कितने डिगरी का कौन बनाएं जादी से आंसर कीजिए जाएंड दा एंगल बिट्विन बुद दा हैंड्स ऑफ दा क्लोक एट सेवन थर्टी आंसर आया हमारे पास में भी 45-45-60 45 साड़े साथ बजे 45-45 शालनी बहुत ने आंसर किया 45 प्रदीप का आंसर 45 संगम उन्नती दिव्या सभी का आंसर आया है जो 45 आया है इसको कितनी बार कटा पंदरा बार कि 210 माइनस अब देखिए 11 का 110 और 11 पंजा नों को एड़ किया 165 को माइनस करेंगे तो क्या जाएगा जिरो में से पांच गया दस में से पांच गया पांच 20 में से 16 गया चार एट इस 45 डिगरी आया 45 डिगरी इत्तो है कब मैंने फॉर्मूला लगाया ठीक है अब देखिए शौट ट्रिक देखते है शौट ट्रिक अथी और इंटो 30 ताथ गुणा 30 कितना आ गया 110 मिनट का आ रहा है 45 डिगरी करेक्ट आंसर कितना आया हमारे पास में 45 डिगरी जवर करेक्ट आंसर ठीक है अब इसको कोश्चन को करेक्ट कर लिजिएगा ओपर इंगलिश मीडियम वाले पर गड़ी की दोनों सुई है कितने डिगरी का एंगल बनाएंगे अब इसे आंसर कीजिए मेरे पास एक आंसर आ चुका है अब इस ट्राजली ने आंसर किया सब्सक्राइब ने आंसर किया 120 इसे आंसर कीजिए, करेंगा ट्राजी झांसर का है मेरे पास answer 75 is correct आदीदेव ने भी answer किया खंगम ने बोला है कि सर 75 तो एकधम परेंग चलिए इसकते को को इसक करते हैं को कि इसके थीन बचके 30 मिनट की बात कर रहा है थीन बचके 30 मिनट की बात कर रहा है थीक कि देखते हैं किटना आया 90 माइनस इस है किसे आया तो कि बेद आ जाएगा 75 और एंगल कैसा होता है हमेशा पॉजिटीव एंगल कभी भी नेगेटिव नहीं आता तो कि 90 इसका हाफ किया तो कितना आया 15 दोनों का एड किया 105 इस तिया 90 और चेंटी आठारा एक सोसी में से अभी भी 105 को माइनस करेंगे तो कितना आएगा 75 डिग्री इस ऑप्शन सी कि हमारा एक दम करेक्ट आंसर है चली नेक्स्ट कोश्चन पर मूव करते एक बचकर 10 मिनट पर घड़ी की दोनों सुईयों का कौन क्या होगा चली बताए जल्दी से बताए एक बचकर 10 मिनट पर घड़ी की दोनों सुईयों का कौन कितना होगा इस शीता ने आंसर किया 25 वामनी ने आंसर किया 25 डिप आधित शशांग तो रेंद्र तिवारी प्रद्युमन कुमार किरन तिवारी पारुल दिख्षित सभी आंसर कर रहे है 25 डि कि काफी इसी कोशन है और इन्टू 30 इस का आदा पांच 35 हुआ ठीक है उटके बाद में 10 को मल्टिप्लाई किससे करना अच्छे से साथ से यहां से माइनस किया तो कितना आया 25 डिट इस ऑप्शन ऑप्शन ऑवर करेक्ट आंसर यह बहुत अच्छे ऑप्शन ए हमारा एकदम करेक्ट आंसर जलिए चार बज कर 40 मिनट पर घड़ी के बनाएंगी चार बज कर 40 मिनट कुदी से कमेंट कीजिए कर दो तो मजा नहीं आ जाए हंड्रेट डिग्री चार बज के 40 मिनट की बात कर रहें कार्थी अब बारह 120 और 40 का आदा कितना हुआ 20 दोनों को एड़ किया 140 डिग्री और 40 को अगर मैं मुल्टिप्ला ही करूंगा 6 के साथ में 240 माइनस किया कितना आया 100 डिग्री तो वाट इज अवर करेक्ट आंसर ऑप्शन बी ऑप्शन बीज अवर करेक्ट आंसर इस कि एक और शॉर्ट ट्रिक है एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूं अच्छे से समझेगा शॉर्ट ट्रिक जदी वाली सुई मिनट वाली सुई का जो रेशो है वो कितना है वन रेशो फॉर है जैसे कि एक बज़के चार मिनट दो बज़के आठ मिनट इन बज़के बारा मिनट तार बज़के सोला मिनट इसके बाद में पाँच बज़के 20 मिनट इन सभी टाइम्स को देखे सभी क्या जा रहे वन रेशो फॉर में जा रहा है जबी भी टाइम का रेशो कैसे होगा आर और मिनट का रेशो कैसे आएगा वन रेशो फॉर जाएगा तो कुछ नहीं करना आपको सिंपल सा क्या करना है मिनट का दुगना कर देना है मिनट का क् चार बचके 16 मिनट पर घड़ी की दोनों सुईयां कितने डिगरी का एंगल बनाएंगी अपलदी से निकालो आप लोग देखो एक बार बचके 16 मिनट पर निकालिए चार बार हैं यहां पर सब कुछ किया तो एंगल कितना निकल गया है बत्तिस डिगरी और सीधा अगर मैं सोला को मिल्टिप्लाइए कर दू दोसे कि वन राइशो four बन रहा है चार के सोला मिनट यह क्या बन रहा है चार एकम 4, 4 चोका, 16 वन रेशो four में चला गया शिक्स्टीन को multiply किया दो से कितना आ गया 32 डिगरी पांसर कितना आ रहा है 32 देखिए जब भी आपका time और और minute का राइशो कैसे जा रहा है तो आपको क्या करना है उसको क्या करदेना है सीधा मिनट को मल्टिप्लाई करना है किस से तू से अच्छी चीजे थोड़ा सा रखिएगा अच्छी अच्छी दूगा तुम्हें कभी नहीं बूलोगे लाइफ अदि देखिए यदि आर और मिनट का रेशो वन रेशो 5 है या फिर आर एंड मिनट का रेशो 1 रेशो 6 है क्या करना है आप सबी को देखिएगा ते एक बज के पांच मिनट दो बज के 10 मिनट इन बज के 15 मिनट हो रहा है यहां पर आर बज के 20 मिनट हो रहा है आज बज के 25 मिनट भल् Krht Southern ग जो पॉ रहा है यह सब और निज कैसे जा रहे हैं और, आज रेशो 5vity। अब ऐसा हो रहा है दोनों अगर आपका बन रहा है & वन रेशो 6 तो बच नहीं करना आपको minute में भाग दे दीजिए किसका दो का minute को divide कर दीजिए दो से आपका angle निकल के आ जाएगा आपका angle निकल के आ जाएगा जैसे जैसे की अभी हमने कुशन किया था पंसा वाला कुशन आपर देखो चार बज के 20 minute पर angle निका लिए चार बज के 20 मिनट पर घड़ी की दोनों सुईयां कितने डिग्री का angle बनाएंगी जल्दी से कीजिए इस डिग्री श्वांजली ने आंसर किया दस डिग्री देखिए चार बज के एक बार इसको इस डिग्री आ रहा है मेरे पास में अगर मैं इतनी मेनत ना करूं मैं सीधा 20 में किसका भाग दे दूँ दो का कितना आ जाएगा अठारा पंजा नाभए अठारा चीकी 108 एकसो आठ में से 99 को माइनस किया तो कितना आ रहा है नाइन डिग्री के अगर मैं सीधा अठारा में दो का भाग देता तो भी कितना आ रहा था नौ डिग्री यह चीजे अधिशी दोनों प्लिय रहें अगर वन रेशेव 4 आ रहा है तो तो क्या करना है उस केस में मिनट का दूग ना कर दे Duty लिए चिक है अगर वन रेशेव ह resposta आ रहा है आप सभी को क्या कर देना है मिनट को इवाइड कर देना है कि से 2 से कि आगे चलते हैं थोड़ा सा कि मुहम्मद मौसिन ने कि आर बीस पर एक चार का है मुहम्मद मौसिन चार बीस देखो एक एक रिश्यों पांच हो रहा है न चार एकम ना चार चार पंजाब वीश आप गलत कर रहें इते आगे चलते हैं टेबल इक बार अच्छे से कीजिए आर और मिनुट clearing रेशो और मिनट का रेशो यदि वन रेशो 10 में जा रहा है जैसे कि 1 बच के 10 मिनट बच के 20 मिनट इन बच के 30 मिनट & 4 बच के 40 मिनट 1 250 ऐसाथ 7 बच के 70 मिनट तो घड़ी में टाइम होता नहीं है यहां पर अगर कुछ ऐसा आ रहा है और हमें एंगल करना या आंगल कुछ नहीं करना बच्चा मिनट का मल्टिप्लाई कर देना किसके साथ तू.5 के सांथ में शरीकनल है जैसे कि 4 बज़ के 40 मिनट यहां पर एंगल निकालते हैं, 4 बज़ के 40 मिनट पर, तो देखिए 4 चोका, 4 तीय 12, 120, और यहां पर इसका आदा 20, 140, और 4 चोका, 16, 4 ची की 24, 240, कितना आ रहा है, 100 डिग्री आ रहा है न, 4 चार चालिस पर, यह हमने कोशन भी किया था, अब देखो मैं सीधा ही यहां पर क्या कर देता हूं, 40 को यदि 2.5 से मल्टिप्लाई करता हूं, 40 दुनी, 80 और उसका आदा 20, तो 100 डिग्री तो आ रहा है न, अभी भी क्या आ रहा है, 100 डिग्री, clear है सभी को, जी, बता दीजिएगा, मज़ा आ रहा है तो क्लास में, कुछ नया सीखने को मिल रहा है न, आज, अजी मेरे share और share नहीं हो, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, चलिए, अब आगे चलते हैं, देखिए, अब एकोर trick क्या है, यदि आर और minute का ratio कितना बन रहे है आपका, आर और minute का ratio कितना बन रहे हैं, 1 ratio 8 में जा रहे हैं, क्या जा रहे है, वन रत टो, तो क्या करना है, एंगल निकालने के लिए कुछ नहीं करना आप सभी को, simple सा minute minus r और multiply कर देना है 2 से minute minus r multiply करना है 2 से यदि 1 ratio 8 बन रहा है तो हाला कि 1 ratio 8 के question बहुत कम आते हैं लेकिन अगर आ जाए तो उस case में भी क्या करना है minute minus r into 2 जैसे ले लेते हैं 2 बज के 16 minute यहाँ पर देख लेते हैं दो बच के 16 minute पर एंगल कितना बन रहा है ठीक है 68 68 ठीक है 1666 तो 16 में से 8 गया 28 डिग्री ठीक है करके देख लेते हैं यहाँ पर देखिए minute minus r 14 और multiply 2 से किया 14 into 2 कितना होता है 28 डिग्री ठीक है और यहाँ पर भी कितना आ रहा था 28 आ रहा था जी clear है आप सभी को सभी को समझ में आया तो यह कुछ एक short tricks थी आपकी सभी की यह सभी क्या है short tricks चलिए बहुत अच्छा repeat करना है किसको repeat करना है किसको problem आई भाई कौन बोला प्रांजल त्यागी प्रांजल देखिए अगर time का ratio और minute का ratio और minute का ratio कितना रहा है वन रेशो एट जैसे एक और example लेते हैं एक और example लेते हैं हम लोग वन रेशो एट का देखिए तीन बज के 24 मिनट लेते हैं तो तीन एकम तीन तीन आठ चौविस वन रेशो एट बन रहा है तो कुछ नहीं करना मिनट में से आपको क्या घटा देना है घंटे का समय चौविस में से घंटे का और multiply कर देना है दो से तो देखिए 21 बुणा में 2 कितना आ गया 42 डिग्री एंगल कितना निकल के आया 42 डिग्री यदि आप इसे formula से भी निकालेंगे तो भी आपका आंसर 42 डिग्री आएगा अरेंद्र नेन विदाउट formula ही समझाया है नहीं शशांक वन रेशो टूका नहीं है यह कुछ एक fix है जिन जिन के tricks है चीक है चलिए अब next step पे चलते है अब देखिए कुछ एक अलग टाइप के questions और है चलिए यह question कीजिए दो गंटे पंदरा मिनट में मिनट की सुई के द्वारा बनाया गया कोणी है दूरी याद कीजिए दो गंटे पंदरा मिनट में मिनट की सुई के द्वारा बनाया गया कोणी है दूरी जल्दी से answer कीजिए जल्दी से पलक शेफर्ड अभी एन्म के एक्जाम की अभी देखिए अभी थोड़े दिन पहले कि इस्चु सर्कुलर आउट हुआ है आप लोगों के एक्जाम के लिए कि चलिए पुषपांजली ने आंसर किया आट सो दस डिग्री बहुत अच्छे अमर्नात मुर्या ने एक सोसी डिग्री देखिए को थोड़ा सा घुमाया है परिशान मत होईएगा थोड़ा सा दिमाग लगाना यहां पर सभी को चलिए प्रद्यमान कुमार का अंसर बी संगम ग रिशिक गुप्ता ने आंसर किया है ؟ शालनी का आंसर बी प्रिया सिंग ने भी आंसर किया है धी अंशुल खुशबु शर्मा भी जी देखिएगा 2 घंटे 15 मिनट की बात कर रहे है अब एक बात बताईए 2 घंटे 2 घंटे 2 घंटे में कितना टाइम हो गया 120 मिनट हो गया न 2 घंटे का मतलब क्या हो गया 120 मिनट और 15 मिनट extra दी हुई है 120 में अगर 15 मिनट भी एड़ कर दू तो टोटल टाइम कितना हो गया 135 मिनट और आप सभी को पता है मिनट वाली सुई एक मिनट में कितने डिगरी का एंगल बनाती है 6 डिगरी का तो 135 मिनट में क्या बनाएगी multiply 6 से कर देते हैं 6, 5, 3, 6, 3, 8, 8, 810 डिगरी That is our correct answer. That is option A. 810 डिगरी What is our correct answer? Option A. 810 डिगरी Clear है सभी को? समझ आया? जी अंतिमा आपका भी answer correct था? चलिए next question पर move करते हैं अगला कॉर्षण साथ से 8 बज़ के 20 मिनट पर के 20 मिनट की सुई द्वारा कोण यह दूरी याद कीजिए साथ से आठ बज़ कर 20 मिनट तक चलिए बताइए अब देखिए साथ से आठ बज़ के 20 मिनट कितना हो गया टाइम कितना जा रहा है एक घंटा 20 मिनट एक घंटा 20 मिनट यही तो कितना हो गया असी मिनट और सी को अगर मैं 6 से मल्टिप्लाई करूंगा तो कितना आ जाएगा 48 डिग्री डेट इस ऑप्शन एप्शन 480 डिग्री जी बहुत चे आपका आंसर करेक्ट था इस अधी का भी आंसर और मोस्ट करेक्ट थी चलिए तीन गंटे 25 मिनट में तीन गंटे 25 मिनट पड़ापट से अंसर कीजिए कि इसने पूँछ कमेंट किया मुझे क्या क्या कमेंट आया एक बड़र रिपीट करेंगे कमेंट आप उपना मुष्पांजली ने आंसर किया 102.5 102.5 डिग्री तीन गंटे 25 मिनट में घड़ी की सुई द्वारा बनाया गया कौनिया दूरी याद कीजिए जी तीन गंटे 25 मिनट प्रांजल त्यागी ने आंसर किया 120 और नती चोहान ने आंसर किया C चली देखते हैं तीन गंटे 25 मिनट की बात कर रहा है यानि कि कितना टाइम हो गया 205 मिनट 205 मिनट और मल्टिप्लाई किससे कर देंगना है चैसे चैपंच 30 चीक है छें दुनी 12 और 3 एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक तीन एक मिनट के मैं पाच्शेस मिनट सच अब इसमें पेहले तो मुझे यह बताओ निकालना कैस में एंगल निकालना है मेन wraz अंब आप ओफ 1230 अपने चाओ वरि खट 1230 सूरेंडर बिल्कुल बिल्कुल हला है जी देखिए यहां पर कोशन देखिए तीन बच्चिस मिनट तीन बच्चिस मिनट चीक है तो यहां पर देखिए नबच्चिस का अधा कितना साड़े बारा चीक है पर्टी सेवन पॉइंट फाइव जबकि ऐसा भी आंसर नहीं है आपके पास में चलिए ओके आरेंड में हाप से करेंगे वरी अरेंड में किसे करेंगे जी हाप से करेंगे बहुत चलिए एक शूरमा बोला हमारा तीन गंटे पच्चिस मिनट में घड़ी की सुई द्वारा ब तीन घंटे तीन घंटे जी और कोई जो आंसर करेगा पहले तो यह बारा सो तीस वाले बताईए बारा सो तीस वाले इनका आंसर देखके ना बड़ा मजासा आ रहा है मुझे कुषपांजली बिटा आई नो मैं भी मैं ही पड़ा रहा हूं न तो मुझे पता है एक अंसर आयम जस्ट वेटिंग मुझे जस्ट मैसेजस देखने ना बच्चों के कि देखे घंटे की सुईंग की बात कर रहा है क्या घंटे की सुईंग की बात कर रहा है तो एक घंटे वाली सुईंग में कितना एंगल बनाती है हाफ डिगरी पर मिनट हाफ डिगरी पर मिनट अब देखे एक सो सी और पच्चिस कितना हुआ दो सो पांच और अगर हाफ डिगरी बना रही है तो इंटू क्या कर दूंगा वन बाइट टू डिवाइड किया तो क्या आ जाएगा वन जीरो टू पॉइंट पाइब तो यह जितने भी बच्चे बारा सो तीस आंसर कर रहे हैं मेरे भाई बेहन नहीं नहीं पुश्पांजली आपका आंसर ठीक है डूंट वरी वन जीरो टू पॉइंट फाइगा तो कि घंटे वाली सुई दी गई है ना यहां पर हां जी मैं जस्ट वेट कर रहा था देखो कल भी जैसे एक कोशन था हमने जब फर्स्ट क्लास में किया था मुझे पता था सब लोग गलत आंसर करेंगे सर समझ नहीं आया दिव्या जी देखिए कोशन में क्या बोला गया है तीन घंटे 25 मिनट में घंटे की सुई द्वारा बनाया गया कोणी यह दूरी और देखिए इससे पिछला वाला कोश्चन क्या था इससे पिछला वाला कोश्चन मिनाट की सुहिं द्वारा बनाए गई देखे यहां क्या लिख रहा है मिनट की सुहिं और इस question में क्या लिखा हुआ है घंटे की सुहिं द्वारा बनाए गई जीक है तो देखे पीटा एक घंटे 1060 एक मिनट में कितना मेंगल बनाती है आफ डिगरी पर मिनट आप डिगरी लिए तो दिखिए इनको जब मैंनेट चेंज किया चेंटDe 1818 प्लसटेयस मिनट में चेंज चेंच किया तो कितना मिनट हो गया 25 मिनट और मल्टिप्लाइ इस से करूँगा वन बाई टू से तो यहां पे अगर दो से इसको काटा जाएगा तो कितना आएगा 102.5 ही तो आएगा ना 102.5 सभी को अरे हरेंदर जी फॉर्मूला ही तो है यह और क्या कर रहे हैं हम चली आगे चलेंगे जी अगला कुश्चन जल्दी से बताइए बारा से तीन तीस तक गंटे की सुई द्वारा बनाया जाने वाला कौणी अदूरी अब कोश्चन अच्छे से पढ़ना फिर आंसर करना सबी लोग कोश्चन को अच्छे से पढ़के फिर आंसर करना है अब तो सब चीते बन गए अब तो ऐसे भागेंगे जैसे ओलम्पिक ओलम्पिक में गोल्ड यही सब लेके आएंगे अब जावाश मेरे चीतों देखिए कितना जो डिफरेंस है हो कितना आ गया साड़े तीन तक तीन घंटे तीस मिनट का तो 180 और 30 कितना हुआ 210 और 210 को हाफ इंटू वन बाइटू करता अगर मैं वन बाइटू करता तो कितना आ जाएगा जी 105 डिग्री 105 डिग्री अब तो सभी का आंसर एकदम करेकता है बहुत अच्छे बहुत अच्छे चलिए यहां बताईए सवा नो से साड़े ग्यारा तक जल्दी से आंसर करो कमेंट करते जाओ फटापट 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 इसके बाद एक और चीज़ सीखेंगे जी सवा नो से साड़े ग्यारा पारू दिख्षित ने हैंड्रेज किया है इसको समझ नहीं आ रहा है अभी भी किसको प्रॉब्लम है गया है इतने अच्छे से तो चीज़ एक दर क्लियर की जा रही है आप सभी लोगों की कोई बात नहीं अगर आपकर नेट खतम हो गया है तो सो क्या प्रिकॉर्डेट क्लास देख लीजिएगा जी सवा नो से साड़े ग्यारा यानि कि कितना गयप हो रहा है दो गंटे 15 मिनट का गयप हो रहा है कितना और है दो गंटे 15 मिनट का यानि की 135 मिनट और गंटे की सुई की बात कर रहा है इसको डिवाइड कर देंगे किस से वन बाई टू ठीक है तू से डिवाइड किया दो चीकी बारा दो साथ चौधा 67.5 अब देखिए आगे एक बात अभी बात करते हैं किसकी आगे चलते हैं एक नया चीज सीखेंगे जी देखिएगा reflex angle कोई बताएगा reflex angle क्या होता है कोई भाई या बेहन जो बताने के लिए एक शुको reflex Angle क्ले होगा what is reflex angle जी कमेंट आए मेरे पास 180 से बड़ा बहुत अच्छे परावरतन कोंड ठीक है वेरी गुड हरशीता वर्मा ने एक दम करेक्ट डेफिनेशन दिया है कि ऐसे कौन ऐसे कौन जो 180 डिगरी से बड़े होते हैं तथा 360 डिगरी से छोटे होते हैं प्रतिवर्ती कौन कहलाते हैं इसकी हिंदी होती है प्रतिवर्ती कौन कहलाते हैं ऐसे एंगल जो 180 से बड़े और 360 से छोटे वो क्या होंगे हमारे reflex एंगल सोटे है चीक है अब देखिए इसका question कैसे आएगा find reflex एंगल at 630 6 बचके 30 मिनट पर क्या निकालना है प्रतिवर्ति कौन निकालना है चलिए जल्दी से आंसर कीजिए option से आप सभी के 15 डिग्री 345 डिग्री 195 डिग्री 330 डिग्री और last option है none of these इन में से कोई भी नहीं जल्दी से आंसर कीजिए शाबाज फटाफट फटाफट जी प्रांजल बहुत शे से आपने बताया प्रदीप मौर्या ने आंसर किया 15 डिग्री बहुत अच्छा वाकी और कोई रिशिक गुपता ने आंसर किया फ़स्ट 15 डिग्री एनिवन पांजली मिशरा ने भी आंसर ए किया है अभिशेक यादव अश्मिट ठाकुर ने किया नन अफ दीज ब्रिया सिंग ने आंसर किया शशांक शुकला 345 बहुत 6 हर्शिता वर्मा देखिए मैंने अभी अभी ऊपर लिख रखा है ऐसे एंगल जो 180 बड़े होंगे 360 से क्या होंगे छोटे देखिए 6 बच के 30 मिनट की बात कर रहा है क्या बना वन रेचो 5 बन रहा है ना छह क्म 6 Fr 35 तो घब भी बन रेचो 5 बनता है अगल निकालने के लिए क्या करते हैं मिनट का क्या कर देते हैं आदा कर देते हैं आंगल कि आ जाता है तो 30 का आदा किया ना 7 डिऎक बलेadensk अहांपर reflect क्या करना है अभी 360 में से जो भी angle निकल के आएगा जो भी angle निकल के आएगा उसको किसमे से minus कर देना है 360 में से, so what is our correct answer here? 345 degree. Reflex angle के लिए आप सभी का जो भी angle निकल के आएगा आपको उसको किसमे से minus कर देना है 360 में से, यह condition होती है reflex angle की. विशाल जैसवाल 195 नहीं आएगा संगम गोतम जी 195 नहीं आएगा कभी भी 180 में एड नहीं करते 360 में से घटाते हैं 360 में से ठीक है इस चीज को याद रखिएगा हरेंद्र नहीं जी बोल रहे है रिपीट सर ओके देखिए हरेंद्र जी मैंने क्या बोला हमने एंगल निकाला 6 बज के 30 मिनट पर 6 बज के 30 मिनट यानि कि अभी टाइम जोन क्या हो रहा है वन रेशो फाइव ठीक है अब बन रेशो डिग्री आया है अब आपको कुछ नहीं करना इसको 360 में से माइनस कर देना है आपका आंसर निकल के आ चुका है 345 डिग्री चीक है चलिए जितने लोगों ने यह कुश्चन कर लिया है अब सब करेंगे नो बज़के 42 मिनट पर निकाले चलो निकालो जल्दी से नो बज़के 42 मिनट पर रिफ्लेक्स एंगल निकालो नो बज़के 42 मिनट पर पटापट से बिना देरी के 942 आप्शन नहीं दे रहा है इस कोश्चन में जल्दी से आंसर करो नो बज़के 42 मिनट पर रिफ्लेक्स एंगल कितना होगा कलम सबी लोग पढ़ेंगे वनेटी डिगरी तीन सो साट डिगरी जीरो डिगरी उसके बाद 90 डिगरी देट इस वी कॉल्ड राइट एंगल ऑपोजिट एंगल और उसके बाद एरर भी डिसकस करेंगे चलिए पंदरा आंसर आ चुके मेरे पास अभी तक है तीन सो इस, 343, 349, चली सबका कैल्पुलेशन गड़ बढ़ा रहे तो, हरशीता वर्माजी बोल रहे तीन सोanne zwischen होगा, चलो मैं चेक कर लेता हूं। देखिने, नो बज के 42 मिनट की बात कर रहें, किसकी बात कर रहें? नो बज के 42 मिनट की. 942 पर एंगल कितना बनाए 927 और 21 का अधा 21 कितना आगया यह 291 और 42 को multiply किया 6 से चीक है 624 24 246 दुनी 12 252 252 डिगरी चीक है माइनस किया 11 में से 2 गया 9 8 में से 5 गया 3 39 तो अब भाईया कुछ नहीं करना 360 में से 49 डिगरी माइनस कर देना है तो कितना आएगा 10 में से 9 गया एक 5 में से 3 गया 2 और यहां पर क्या आगया 3 था ही 321 डिगरी अच्छा प्रद्युमन कुमार 301 पर पहुंच गये अरे भाईया 321 डिगरी आइगा अरे लिखके बताई क्या समझ नहीं आ रहा समझ क्या नहीं आ रहा रहा है अच्छली वो बताईए जो ओपको समझ नहीं आ रहा है इसमें समझने जैसा अच्छली कुछ है नहीं फ़र भी आप बोल रहे हैं तो आप मुझे लिखके बताईए आपको समझने में क्या दिक्कत हो लिए हरेंद्र का आंसर आहरा है 270 हरेंद्र 270 कैसे आया अच्छा ये 270 कैसे हरेंद्र नंच चीज बताइटीव पूरे गळोक में गंटे वाली सूइंग को किससे multiply करना है 30 से गंटे वाली सुई को multiply किससे करना है 30 से दिखे मैंने क्या किया R into 30 minus minute into 11 by 2 मैंने यही किया है रेंद्र तो देखे गंटा वाला time कौन साई 9 minute कितनी है 42 तो 9 गुणा 30 minus 42 into 11 बटा 2 अब देखे 270 यह आ गया माइनस में कितना आ गया यहाँ पर 21 इंटो 11 ग्यारा एकम ग्यारा और उसके बाद में 11 दूनी 22 और 21 अब देखिए 270 मेंसे 231 को घटाया तो कितना आ गया 49 डिग्री कितना आ गया 49 डिग्री अब मैंने कुछ नहीं करा इस 49 डिग्री को किसमें से घटा दिया 306 में से तो आपका अंसर निकल के आ गया अभी किलियर है अरेंद्र जी अभी आपको समझ में आया चलो मेरे चीतो जियुक्ति वारेंद्र जी आपका आंसर करेक्ट आना चिए इस बार देखिए अब मैंने आपको बड़े अच्छे से बता दिया है बड़े अच्छे से मैं आपको बता चुका हूं चलिए जल्दी से आंसर कीजिए सात बचके चपन मिनिट पे वेरी गुड़ कुश्पांजली ने आंसर किया है 332 262 दिव्यांच ने आंसर किया 262 प्रदीत ने आंसर किया 262 प्रणाव यादाव ने आंसर किया 316 चलिए यहां तो अलग-अलग आंसर आ रहें अरे बिया कुछ नहीं करना है देखते हैं देखते हैं देखिए देखिए किये में क्या बोला है आपको साथ बज़ के 56 मिनट बन रहा है ना रेशो एट आते कम साथ साथ चपन रेशो एट का फोर्मूला क्या होता है इंट मैं टू कर देना है शौर्ट रिक बताया था अभी अभी कि 56 में से साथ को माइनस किया तो क्या आ गया 59 59 नी 49 इंटू में 2 करा तो कितना आ गया 98 98 कुछ नहीं करना जी कि में से 98 को माइनस करना है 10 में से 8 गया दो से बाद 15 में से 9 गया तो कितना आ जाएगा आप सबी का शेटी टू डिग्री डी सो बासट डिग्री आपका अंसर आएगा पलक शेफर्ड बोल रहें सर्फ 49 कैसे आया अरे पलक बिटा भी आपको बताया था ना पर वन रेशो एट बनता है तो हम क्या करते हैं यह साथ बज़ के 56 मिनट पर एंगल निकालते हैं पहले हम साथ बज़ के 56 मिनट का साथ गुणा में 30 माइनस चपन गुणा में 11 बटा दो शायद आपको समझ में आ जाएगा यहां पर 28 आया यह 210 माइनस जिनका यह हो गया वो सभी निकालेंगे नो बज़ के 36 मिनट पर निकालो बाकी मैं समझा रहा हूं सभी को कि पलक यहां ध्यान दीजिएगा आठ अठ अठ बचा ग्यारा दुनी बाइस और आठ कितना हो गया 308 में से आपने जब 110 को माइनस किया तो कितना आगया नाइनटीएट डिग्री और आपको कुछ नहीं करना उसके बाद में 360 में से किसको माइनस कर देना है नाइनटीएट को सो वट इस आवर आंसर है तो सिक्स्टी अभी क्लियर है पलग आपको कि पुषपांजली ने अंसर किया 288 सुरेंद्र तिवारी ने अंसर किया 342 शीता ने अंसर किया 352 विशाल 288 288 राशी कुषवान भी आंसर किया 288 पीशे ग्यादाव ने आंसर किया 352 नो बज के 36 मिनट यह यहां ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है वन रशो फौर बन रहा है वो शॉट रिक क्यों बता हिए मैंने तुम्हें adoptless नो चोंग छरट्यइस किस बैतर को क्या कर देना है इन सो साट में से बैतर को जब माइनस किया तो कितना जाएगा 288 डिग्री देट इस यूर करेक्ट आंसर तेटी दिग्री थाज हमने तीन टाइप गों सेप्ट पडई है पफ़्ा का बिजकी ऐसला निकालना आप जब आपको पर इंड दिया और आपको क्या का लिए आइंगल निकालने कारी दूसरा मिनेट में और कोणी है दूरी और घंटे वाली सोई में कौन यह दूरी उटके बाद आपको शॉर्ट ट्रिक्स बताईए तीसरा हमने क्या पढ़ लिया रिफ्लेक्स एंगल पढ़ लिया है हम पढ़ेंगे क्या-क्या इंसाइड एंगल यानि की आसन कौन दोनों सुईयां घड़ी के एक दूसरे के ऊपर होंगी विपरीत कौन अप परस्ते राम राम से रहिए मुस्कुराते रहिए नाइट स्विट ड्रीम्स के लिए बबाए कर लास अगर समझ में आई हो तो थोड़ा सा अच्छे कमेंट कर जाया करो यारा दुश्मन थोड़ी ना हूँ